नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल RATHacademy में। जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि बीपीएससी ने सिक्सटी नाइन्थ कंबाइंड पीटी के लिए एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है। तो बात करेंगे आज उसी फॉर्म में कुछ चेंजेस के रिगार्डिंग, ठीक है। हमारे चैनल पे ये पहला कंटेंट वीडियो है, सो I hope आप इस वीडियो को बहुत प्यार दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये आपके सामने जो पेज खुला हुआ है वो बीपीएससी के का होम पेज है, ठीक है। आप यहाँ से सीधे जाइएगा, अप्लाई ऑनलाइन आपको इधर लेफ्ट साइड में दिख रहा होगा, है ना। एक मिनट में आपको इंडिकेट कर देता हूँ, देख सकते हैं आपका अप्लाई ऑनलाइन यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। इतना तो आपको पता ही होगा। अब अप्लाई ऑनलाइन क्लिक करने पे, है ना, ये आपको पेज खुलेगा। यहाँ से आप सीधे BPSC ऑनलाइन एप्लीकेशन ब्लू वाले, है ना, जो टेक्स्ट है उस पर क्लिक करेंगे और ओके करेंगे, ठीक है। It's taking time. जी हाँ, आप ये आपका रजिस्ट्रेशन पेज खुल गया। ऊपर लिखा होगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, जो आपको पीला टैब में दिख रहा है, यहाँ क्लिक करेंगे सीधे नीचे आएगा ये। देखिए यहाँ पे दो, है ना, अभी बीपीएससी के दो रिक्रूटमेंट के लिए एप्लीकेशन अभी कंटिन्यू है। पहला है स्कूल टीचर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन, दूसरा है integrated sixty nine combined competitive examination, जिसकी हम अभी बात करने वाले हैं। इसमें कुछ चेंजेज आए हैं जिसके रिगार्डिंग हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ जो आपको अप्लाई ऑनलाइन दिख रहा है इस पर हम क्लिक करेंगे and this is the OTR page. OTR मतलब वन टाइम रजिस्ट्रेशन फॉर्म ये आपके सामने खुल गया। ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन पहले बीपीएससी नहीं कराती थी, इस बार से इन्होंने शुरू किया है यूपीएससी और यूपीपीसीएस के तर्ज पे, ठीक है। वन टाइम रजिस्ट्रेशन का मतलब है यदि आपने एक बार रजिस्ट्रेशन कर दिया तो आप उस रजिस्ट्रेशन नंबर से ही आगे आने वाले एग्जाम्स के फॉर्म भी फिल कर सकते हैं, यानी आपको बार बार रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यानी इसमें आप जो भी डिटेल्स डालेंगे काफ़ी ध्यान से डालेंगे ताकि मतलब आ, वो क्योंकि वो इसमें के कुछ इन्फॉर्मेशन है जो है ना आपके एप्लीकेशन फॉर्म में जाके कैरी फॉरवर्ड होंगे, तो उसे आप बहुत, है ना, अटरमोस्ट केयर के साथ डालेंगे। देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जिसे मैं पॉइंट आउट करना चाहूँगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे आधार नंबर आपको डालना है, इसके बाद आधार कार्ड का आपको पीडीएफ भी यहाँ पे अपलोड आइडेंटिटी पीडीएफ, है ना, आधार कार्ड का ही पीडीएफ हम यहाँ पे डालेंगे। हंड्रेड के बी के अंडर आपको मतलब उसके पीडीएफ फॉर्म में स्कैन करके बना लीजिएगा और उसको अपलोड कर दीजिएगा। दूसरा आप यहाँ पे देखिएगा रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट के regarding, are you a citizen of India, are you a permanent resident, है ना, ऑफ स्टेट ऑफ बिहार। यदि आप यहाँ पे येस क्लिक करते हैं, देखिए तो यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर, इशू डेट, यानी रेसिडेंट सर्टिफिकेट नंबर आपको बनवाना होगा ओटीआर के लिए, और साथ ही साथ उसका पीडीएफ यहाँ पे आपको अपलोड भी करना होगा। दूसरा है उसके नेक्स्ट रिक्वायरमेंट देखिए, do you belong to any reserve category, यहाँ पे अगर आप यस करते हैं तो इसके बाद को इसके बाद आपको अपना कैटेगरी सेलेक्ट करना पड़ेगा पड़ेगा। जैसे मान लीजिए यदि आप ई डब्ल्यू से एस हैं, आपने सेलेक्ट किया, देखिए तो यहाँ आपको अपने कास्ट का नाम डालना होगा, फिर सर्टिफिकेट नंबर और इशू डेट, और साथ ही साथ आपको अपना ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट को भी अपलोड करना होगा पीडीएफ फॉर्म में। वैसे यदि आप एससी सेलेक्ट करते हैं तो वैसे ही कास्ट का नाम, सर्टिफिकेट नंबर और उस वो डॉक्यूमेंट आपको पीडीएफ फॉर्म में अपलोड करना होगा। यानी अगर आप फॉर्म डालना चाहते हैं किसी भी रिजर्व कैटेगरी से तो वो डॉक्यूमेंट आपके पास बन के तैयार होना चाहिए। तो ये है ओ टी आर की बात, जिसमें ये, ये शायद पहले रजिस्ट्रेशन के टाइम में ये चीज़ें नहीं रिक्वायर्ड थी, क्योंकि ये ओ टी आर है, एक ही बार आपको करना है, इसलिए इन चीज़ों को ऐड किया गया है। अब हम बात करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म में एक मेजर चेंज के बारे में। देखिए आपके सामने ये ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु विस्तृत निर्देश, ये इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन बीपीएससी के द्वारा दिया गया है, जो आपको ऑनलाइन फॉर्म भरते समय ध्यान में रखना होगा, है ना। पहला देखिए क्या है, अभ्यर्थी के पास वैलिड एवं वर्किंग ईमेल, मोबाइल नंबर, ये दोनों आपके पास होना चाहिए, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, ये तो खैर नॉर्मल सी बातें हैं, ठीक है। इसमें जो ध्यान देने वाली बात है, आप दूसरा पॉइंट तीसरे पे आ जाइए। एप्लीकेशन फॉर्म में अपलोड किए जाने वाले सारे जो भी आप दस्तावेज अपलोड करेंगे वे सौ के बी के नीचे ही होने चाहिए पीडीएफ फॉर्मेट में, ठीक है। ये देखिए फोर्थ पॉइंट, जिस सिस्टम या डेस्कटॉप हो चाहे लैपटॉप हो से आप आवेदन भर रहे हैं उसमें अच्छी क्वालिटी का वेबकैम उपलब्ध हो। साथ ही सुनिश्चित कर लें कि फ़ोटो कैप्चर करते समय बैकग्राउंड सफ़ेद हल्के रंग का हो एवं पर्याप्त रोशनी उपलब्ध हो। यानी आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय आप स्कैंड फ़ोटो नहीं अपलोड करना है, आपको करना है लाइव फ़ोटो, सामने से कैप्चर करके उसी टाइम अपलोड करना है। जैसे यदि आपने एसएससी वगैरह का एग्ज़ाम दिया होगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन, जो वहाँ पे आपको वेरीफाई करते हैं वो वेबकैम से जैसे आपका फ़ोटो लेते हैं, कुछ उस प्रकार का ये शायद सिस्टम है। पढ़ के तो यही लग रहा है। सिग्नेचर वगैरह आपको वैसे ही जैसे पहले हम लोग अपलोड करते थे वैसे ही करना है। बाकी के चीज़ें सेम, बाकी की चीज़ें पहले ही जैसी हैं, है ना, वो आप देख लीजिएगा। ये एक इंपॉर्टेंट चेंज है कि यानी फ़ोटो आपको वेबकैम से लाइव फ़ोटो ही क्लिक करके अपलोड करना है। अब बात करेंगे एग्ज़ाम स्ट्रक्चर के बारे में। जो प्रीलिम्स का एग्ज़ाम है, जैसा कि आपको पता होगा कि पिछली बार से, है ना, सिक्सटी एट्थ bpsc से बीपीएससी ने निगेटिव मार्किंग लाई है। पांच ऑप्शन रहते हैं और वन फोर्थ निगेटिव है आपका। हालांकि चेयरमैन साहब ने बोला था कि मे बी सिक्सटी नाइन्थ में वो चार ऑप्शन हो जाएंगे और निगेटिव वन थर्ड हो जाएगा। तो क्या ऐसा हुआ है या नहीं हुआ है, वो अभी हम इस वीडियो में अभी जस्ट तुरंत बात करेंगे।
हाँ तो दोस्तों, आपके सामने ये बीपीएससी ने जो एडवर्टाइजमेंट जारी किया हुआ है उसका ये पेज है। यहाँ पे आप देखिए एकीकृत यानी कंबाइंड पीटी जो होगी उसके लिए परीक्षा की संरचना क्या है, है ना। यहाँ से अपने आप देख सकते हैं प्रारंभिक परीक्षा के लिए देखिए एकीकृत संयुक्त प्रतियोगिता प्रतियोगिता परीक्षा सामान्य अध्ययन विषय की होगी, जिसके सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकृति के बहुविकल्पीय होंगे। परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी और कुल अंक 150 होंगे। प्रश्नवार बहुविकल्पीय उत्तरों में से प्रश्नवार किसी एक उत्तर का चयन अपेक्षित होगा। प्रारंभिक परीक्षा में गलत उत्तर के लिए नकारात्मक अंकन किया जाएगा। यानी इस एडवर्टीजमेंट में कहीं भी कुछ भी इस बात का जिक्र नहीं किया गया है कि ऑप्शन चार होंगे कि पाँच होंगे, निगेटिव मार्किंग वन थर्ड होगी कि वन फोर्थ होगी। ठीक है, तो अभी हम यही मान के चलेंगे कि जो पिछले जिस पैटर्न में एग्ज़ाम हुआ था उसी पैटर्न में इस बार का भी पीटी होने जा रहा है, अनटिल एंड अनलेस बीपीएससी कोई नई नोटिस जारी नहीं करती है। तो आप अपनी तैयारी को पिछले पेपर को ही मानक मान के तैयारी करेंगे, है ना। यानी आप जो भी मॉक लगाएंगे या जो भी आप टेस्ट सीरीज वगैरह जो भी ज्वाइन कर रहे हैं तो उसी आधार पर होना चाहिए। याद होगा आपको कि पांचवा ऑप्शन को स्प्लिट कर दिया था बीपीएससी ने, यानी नन ऑफ the above और मोर देन वन जो एक साथ आता था पांचवें ऑप्शन में, उसको उन्होंने दो ऑप्शन बना दिया था, यानी चौथा में मोर देन वन हो गया था और पांचवा में नन ऑफ the above हो गया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट थे, जानकारियाँ थी 69 bpsc के रिगार्डिंग, जिसे मैंने शेयर करना इम्पोर्टेंट समझा। फॉर्म आप देख सकते हैं कि फॉर्म भरने में भी कुछ चेंजेस आए हैं, आप रजिस्ट्रेशन से लेके एप्लीकेशन फॉर्म में। तो बेस्ट ऑफ लक, आप लोग फॉर्म भरिए, तैयारी जारी रखिए। जल्दी हम 69 bpsc के लिए कुछ कंटेंट के साथ उपलब्ध होंगे इस चैनल पे, है ना। कुछ आपको सप्लीमेंट्स, है ना, जो आपकी तैयारी चल रही है उसमें कुछ सप्लीमेंट्स के साथ, लाइक करंट अफेयर, मेरा ज़्यादा फोकस रहेगा करंट अफेयर्स और बिहार स्पेशल पे, क्योंकि ऑलमोस्ट 50 से 55 क्वेश्चन इन दोनों सेक्शन को मिला के आते हैं। So I will try to, है ना, help you to maximise score in those area, क्योंकि अब टाइम बहुत कम है, है ना, तो हम पूरी चीज़ों को तो कवर नहीं कर सकते हैं, लेकिन इन दो चीज़ों पे फोकस रहेगा हमारा। सो धन्यवाद, मिलते हैं आपसे जल्दी ही।